आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ हेयर फॉल कंट्रोल करने का बहुत ही आसान सा बट बहुत ही इफेक्टिव फार्मूला। जिन लोगों को बालों में ऑयल लगाना पसंद नहीं है वो भी ये रेमेडी ट्राई कर सकते हैं। इसके बाद उन्हें ऑयल लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये घरेलू नुस्खा आपके बालों का झड़ना रोककर नए बालों को उगाने में बहुत ही ज़्यादा कारगर, इससे आपके बाल काले, लंबे, घने, मोटे, मजबूत होंगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब करना। Hello everyone, welcome back to my channel MK Kajol's kitchen. तो इस टॉनिक को बनाने के लिए हम सबसे पहले लेंगे दो चम्मच fenugreek सीड्स यानी कि मेथी दाना। यह आपके बालों का झड़ना रोककर नए बालों को उगाने में बहुत ही कारगर है। अगर आपके बालों में डैंड्रफ है तो डैंड्रफ से भी आपको छुटकारा मिलेगा। आपके बालों में बढ़िया सी शाइन आएगी, बाल लंबे, घने, काले होंगे। जिन लोगों के बाल समय से पहले सफ़ेद हो रहे हैं वो भी इस रेमेडी का यूज कर सकते हैं। यह आपके बालों को नेचुरली काला करेगी। यहाँ पर मैंने दो चम्मच मेथी लिए, इसे मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है और वॉश करने के बाद मैंने इसे एक कप पानी में भिगो कर रख दिया है। एक कप पानी की जगह पर आप आधे कप पानी में इसे भिगो के रख सकते हो। मैंने ज़्यादा पानी ऐड किया है क्योंकि मैं मेथी का यूज अपने बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा करती हूँ। आप इसे इसी तरह से किसी भी बर्तन में भिगोकर रात भर के लिए ढककर छोड़ दीजिए। सुबह आपकी मेथी बहुत ही अच्छे से फूल जाएगी। आप इसे तीन से चार दिन भी फूलने दे सकते हैं। तो ये देखिए, सुबह हमारी मेथी बहुत ही अच्छे से फूल चुकी है। इसे मैंने सुबह ही भिगो दिया था और दूसरे दिन सुबह आप देख सकते हैं ये अंकुरित भी हो गई है। इस तरीके से ये और भी ज़्यादा पावरफुल हो जाती है। इसके न्यूट्रिएंट्स बहुत ही अच्छे से पानी में आ जाते हैं। अंकुरित चीज़ें हमारी हेल्थ और हमारे बाल दोनों के लिए ही बहुत ही अच्छे होते हैं। तो यहाँ पर मैं अभी सिर्फ थोड़े से पानी का यूज कर रही हूँ, बाकी का पानी मैं ऐसे ही ढककर रख दूँगी फ्रिज में। नेक्स्ट डे मैं मेथी का प्लेन पानी अपने बालों में यूज करूँगी। जब ये पानी ख़त्म हो जाए तब आपको मेथी को फेंकना नहीं है। मेथी को आपको ग्राइंड करके अपने बालों में अच्छे से लगा लेना है। मेथी का हेयर मास्क भी आपके बालों के लिए बहुत ही अच्छा है। आपके बालों में बढ़िया सी शाइन आएगी, हेयर फॉल कंट्रोल होगा। अब मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ एक चम्मच कैस्टर ऑयल। कैस्टर ऑयल हमारे बालों के लिए बहुत ही अच्छा है। अगर मेथी के साथ आप कैस्टर ऑयल का यूज करेंगे तो आपके बाल मोटे, लंबे, घने होंगे। जैसे कैस्टर ऑयल एकदम थिक होता है उसी तरीके से आपके बालों को मोटा करने में हेल्प करता है। तीसरी चीज़ हम यहाँ पर ऐड करेंगे विटामिन ई का कैप्सूल। विटामिन ई आपके बालों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर आप विटामिन ई वाली चीज़ें खा नहीं सकते हैं तो आप इस कैप्सूल का अपने बालों में यूज करें। विटामिन ई का कैप्सूल आपके बालों का झड़ना रोकता है, बालों को लंबा, घना, मोटा, मजबूत करता है। अगर आपके बाल दो मुँहे हैं, बालों में डैंड्रफ है तो ये सभी प्रॉब्लम सिर्फ विटामिन ई की हेल्प से भी ख़त्म होंगी। बट जब इन तीनों चीज़ों का कॉम्बिनेशन आप अपने बालों में यूज करेंगे तो यकीन मानिए ऐसा मैजिकल रिजल्ट मिलेगा आपको कि आप हैरान रह जाएंगे। आपके बाल चाहे कितने भी झड़ रहे हों, पतले, रूखे सूखे, बेजान हों, ये टॉनिक आपके बालों में नई जान डालेगा।
और आपके बालों को हेल्दी, लॉन्गर, थिकर, स्ट्रॉन्गर बनाएगा। अब इन सभी चीज़ों को हमें बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लेना है। वैसे तो ये बहुत ही अच्छे से मिक्स नहीं होंगे क्योंकि हमने इसमें ऑयल और पानी ऐड किया है, तो ऑयल और पानी कभी भी एक साथ मिक्स नहीं होते हैं, बट फिर भी इसे आपको अच्छे से मिक्स करना है जितना आप मिक्स कर सकते हैं, ताकि ऑयल इक्वल क्वांटिटी में आपके बालों में अच्छे से पहुंच सके। या फिर आप अपने बालों में पहले मेथी का पानी लगा लीजिए। जब मेथी का पानी ड्राई हो जाए तो विटामिन ई का ऑयल, कैस्टर ऑयल और थोड़ा सा कोकोनट ऑयल मिक्स करके अपने बालों में लगा लीजिए। फिर चाहे तो एक घंटे बाद अपने बालों को धो लें या फिर दूसरे दिन सुबह आप अपने बालों को शैम्पू से धो सकते हैं, जैसा भी आपको आसान लगे। बट मैं यहाँ पर ये तीनों चीज़ें मिक्स करके आपको अपने बालों में लगा कर दिखा रही हूँ। इस टॉनिक को आपको बालों की जड़ों में बहुत ही अच्छे से लगाना है ताकि ये जड़ों के अंदर तक जाए। जब बालों की जड़ें मजबूत होंगी तो हेयर फॉल भी कंट्रोल होगा, बाल लंबे घने भी होंगे। और जब ये टॉनिक एब्जॉर्ब होकर आपके बालों की जड़ों तक जाएगा तब ये नए बालों को उगाने में भी हेल्प करेगा। जिस तरीके से हमें कमजोरी आ जाती है तो डॉक्टर हमें दवाइयों के साथ टॉनिक भी देते हैं, उसी तरीके से जब आपको लगे कि आपके बाल बहुत ही ज़्यादा झड़ रहे हैं, बहुत ही हेयर लॉस हो रहा है, तब ये टॉनिक आप अपने बालों के लिए यूज कीजिए, आपको इसके हंड्रेड परसेंट रिजल्ट्स मिलेंगे। और अगर आपके बाल नहीं भी झड़ रहे हैं तभी भी आप इस टॉनिक का यूज कीजिए, आपके बालों में कभी भी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, कभी भी हेयर फॉल नहीं होगा आपको। अगर पहले से आप अपने बालों का ध्यान रखेंगे तो और भी अच्छा रहेगा। अब इस टॉनिक को एक घंटे तक मैं अपने बालों में लगा के रखूंगी, एक घंटे बाद हेयर वॉश कर लूँगी, क्योंकि इसे मैंने सुबह नहाने से पहले अपने बालों में लगाया था। इस टॉनिक का यूज आप कम से कम हफ्ते में दो बार अपने बालों में ज़रूर कीजिए, आपके बालों की सभी प्रॉब्लम सॉल्व होंगी, बाल काले, लंबे, घने, मजबूत होंगे, नए बाल भी उगेंगे। सो आई होप फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब करना। Thank you for watching, bye bye.